जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? खुशी देख रहे हैं क्योंकि हमारे पास iPhone fifteen pro और इसके अंदर है टाइप सी। इतना खुश तो मैं अपने जन्मदिन पे नहीं होता <laughs> जितना इसमें टाइप सी आने पे हुआ हूँ। And you know I know internet पे कुछ वीडियोस ऑलरेडी आ चुकी होंगी, बट मैं कोशिश करूंगा कुछ यहाँ पे अपने थॉट्स, कुछ अलग चीजें बता सकूं, कैसा लगा मुझे। तो ये मेरे पास fifteen pro, pro max नहीं है, ये प्रो है और ये मेरे पास नेचुरल टाइटेनियम कलर में है। ये रहा फोन और चार्जर तो मिलेगा नहीं, ये रहा आपका आईफोन एंड ये रही ब्रेडेड केबल। और जाहिर सी बात इस बार टाइप सी पोर्ट आ चुका है, तो ये type C to type C वाला है। बहुत सारे कम रेट, ज़्यादा रेट के एंड्रॉइड फोन से भी कनेक्ट करके दिखाऊंगा। ये बिल्कुल केबल उसी टाइप की है जिस टाइप की जैसे ये मैकबुक के साथ आता है नए वाले, और जो पहले वाली केबल थी ये थोड़ा टाइम बाद क्रैक हो जाता है। इस बार देखते हैं ये कितने दिन चलता है। और साथ में ये है एप्पल स्टिकर, एक ही आता है, कभी दो आते थे, किसको किसको याद है। iPhone fifteen pro natural titanium colour. और तो एकदम डिज़ाइन से शुरू करते हैं। जैसे मेरे पास ये वाला आईफोन आता है, मतलब यहाँ पर भी जब मैंने किसी को दिया था, तीन चार लोग जो भी स्टूडियो में है, और जब मैंने खुद भी इसको देखा पहली बार, सीधा यही ख्याल आया भाई ये फ़ोन हल्का लग रहा है, ये फ़ोन इनफैक्ट कॉम्पैक्ट भी लग रहा है। हल्का कॉम्पैक्ट कैसे हुआ जबकि डिस्प्ले का साइज तो वही है, उसके पीछे रीजन सिंपल सा है। जैसे ये iPhone fourteen Pro है मेरे पास, इसमें साइड में स्टेनलेस स्टील होता था और fifteen Pro में इन्होंने टाइटेनियम लगा दिया है, तो जिसकी वजह से ऑलमोस्ट ट्वेंटी ग्राम हल्का हुआ है। हालांकि उंगली के निशान दोनों पे आते हैं, बस जो ज़्यादा चमकता है उस पर थोड़ा ज़्यादा दिखता था। अगर आप ध्यान से देखोगे एक्चुअली fifteen Pro में बेजल्स थोड़े कम कर दिए गए हैं, किनारों से फोन थोड़ा थोड़ा श्रिंक हो गया चारों तरफ से। कैमरे पे दिखाना थोड़ा मुश्किल है, बट अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हल्का हल्का, बहुत ज़्यादा हल्का सा स्मॉल हो गया ऊपर नीचे हर जगह से। लेकिन साथ में fifteen Pro का जो ये फ्रेम है ना, ये हल्का से यहाँ से कर्वी बना दिया है, जबकि ये fourteen Pro का ज़्यादा बॉक्सी है। आपको डिफरेंस दिख जाएगा कि fifteen Pro ज़्यादा हल्का और ज़्यादा हैंडी फील हो रहा है। सबसे पहले तो एक और चीज़ दिखा देता हूँ जिनके मन में आ रहा है, स्टेनलेस स्टील भाई चमकता है, टाइटेनियम में शाइनिंग नहीं है। वैसे आपको कौन सा ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है? मेरे हिसाब से वैसे गोल्ड का रिप्लेसमेंट तो नहीं कर सकता, गोल्ड वाला और स्टेनलेस स्टील मानता हूँ चमकता था, फिंगरप्रिंट के निशान आ रहे थे, बट वो ज़्यादा प्रीमियम लगता है ऐसे ऐसे साफ करने के बाद। बाकी नो डाउट दोनों ही फोन इतने महंगे महंगे प्रीमियम ही है। और मैं जैसे साइज डिफरेंस बता रहा था ना, fifteen Pro Max के comparison में fifteen Pro काफ़ी हैंडी फील होता है। और नेक्स्ट चेंज, एक्शन बटन। पहले ये वाइब्रेशन बटन आता था, यहाँ से वाइब्रेशन मोड में जाता था, अब ये बटन इसको प्रेस एंड होल्ड करना होता है और सेटिंग में ऑप्शन मिल जाता है इसको, मतलब साइलेंट मोड पे एक्टिवेट करना है या फिर focus mode, camera mode, flash light on करना है या फिर मतलब रिकॉर्डिंग स्टार्ट करना है। ये वैसे काफ़ी काम का है कुछ लोगों के लिए। बस ये बटन हल्का सा दबा के रखूँगा, ये देखो यहाँ पर रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो भाई अर्जेंट सिचुएशन में या फिर चुपके से आप किसी की रिकॉर्डिंग कर सकते हो वॉइस की। अब मेरे मन में एक सवाल आता है, जो लोग कहते हैं कॉल रिकॉर्डिंग प्राइवेसी के लिए खतरा है, इसके बारे में ओपिनियन मैं कमेंट सेक्शन में जानना चाहूंगा। हेल्दी डिस्कशन के लिए इसमें कुछ मैं कह नहीं रहा हूँ। या फिर आपको ना कोई एप्लीकेशन भी ओके करनी है तो यहाँ से बहुत सारे हैं, मतलब आप काफ़ी कुछ कस्टमाइज कर सकते हो। और अगर आपके मन में आ रहा है कि भाई भाई वाइब्रेशन होता है पता कैसे लगता है, तो रिंग के टाइम एक बार वाइब्रेट करता है, वाइब्रेशन के टाइम तीन बार बहुत जल्दी जल्दी बिना देखे भी मतलब पता लग जाता है। वैसे आप चाहें तो भाई इसको एज ए कैमरा बटन भी यूज़ कर सकते हैं, क्लिक भी कर सकते हैं इससे फोटो। बाकी नया प्रोसेसर हर साल की तरह जो प्रो सीरीज के साथ आता है, ए सेवनटीन प्रो, इस बार नाम प्रो ऐड हुआ है, जो कि सबसे कम थ्री नैनोमीटर पे बना हुआ है। मैंने फोर्टीन प्रो के comparison में नोटिस किया बेटर सिंगल कोर स्कोर है, बेटर मल्टी कोर स्कोर है, बेटर अंतुतु स्कोर है। और एक चीज आप रियल लाइफ में जानना चाहते होंगे, आपको याद होगा जो लोग आईफोन यूजर हैं, जब आप आउटडोर जाके वीडियो शूट करते हो या फिर गेमिंग थोड़ा सा मतलब नॉन एसी रूम में खेलते हो, जब फोन गर्म होता है तो वो ब्राइटनेस ड्रॉप कर देता है, तो उसका क्या हाल है। तो ये तो मुझे डे टू डे लाइफ में थोड़ा और टाइम चाहिए, लेकिन मैं डायनामिक रेंज चेक करने के लिए कुछ फोटोज क्लिक कर रहा था आउटडोर में। साइड में आप फोर्टीन प्रो देख सकते हो, दोनों ऑटोमेटिक ब्राइटनेस पे है। फोर्टीन प्रो क्योंकि जेब में था तो वो कूल टेम्परेचर पे है, फिफ्टीन प्रो की ब्राइटनेस डाउन हो गई थी, in fact one twenty hertz वो भी कम हो गया था, और वो आप देख सकते हो मैंने स्लो मोशन में शूट करके दिखाया भी था। तो ये बिल्कुल सिक्सटी हर्ट्ज पे आ जाता है भाई, और ये काफी देर तक ऐसी रहता है, जब तक फोन एक ठंडा नहीं होता तब तक ब्राइटनेस नहीं बढ़ेगी और ये वन ट्वेंटी हर्ट्ज पे नहीं जाता। तो हाँ भाई परफॉर्मेंस तो डेफिनेटली इंप्रूव होगा, लेकिन यहाँ जो थ्रोटल वाला कंडीशन है वो मुझे वैसे ही दिखा फोर्टीन प्रो जैसा। बाकी रियल लाइफ में वो टेस्ट किया जाएगा। उसके बाद अगला चेंज जो हर बार आईफोन में थोड़ा थोड़ा होता रहता है वो क्या है, कैमरा। कैमरा मेगापिक्सल यहाँ पे सेम है लास्ट ईयर की तरह। प्रो मैक्स में चेंज हुआ, फाइव एक्स टेलीफोटो ऐड किया गया है, तो अड़तालीस मेगापिक्सल मेन, बाकी सारे कैमरे बारह मेगापिक्सल। लेकिन वैसे कुछ चेंजेस मिले, जैसे कि अभी ये अड़तालीस मेगापिक्सल पे फोटो क्लिक करता है मेन कैमरे से। इनफैक्ट ये लोग पहले से यहाँ पे चौबीस मेगापिक्सल इनेबल करके देते हैं, आप चाहे तो बारह पे जा सकते हैं। और एक चेंज और दिखा मुझे जो लॉन्च इवेंट में भी आपने देखा होगा, एप्पल प्रो रेज, ये उनके लिए होता है जो बेसिकली प्रो वीडियो जो शूट करते हैं फोन से वही करते हैं, कलर ग्रेडिंग करते हैं, बहुत नॉर्मल लोग नहीं करते क्योंकि इसको एडिट करना पड़ता है भाई, कलर डालना पड़ता है और एडिट भी हर कोई नहीं कर पाता। पहले ये फोर के थर्टी और ten eighty P sixty shoot कर सकता था, अब ये four K sixty F P S shoot कर लेगा अगर आप एक्सटर्नल इसमें कुछ एस एस डी वगैरह लगाते हैं, क्योंकि अभी टाइप सी आ चुका है ना, तो डायरेक्ट आप इसको लगा सकते हैं एक्सटर्नल। ये दो चेंज तो ऐसे हो गए। बाकी फोटो क्वालिटी का क्या हाल है, सबसे पहले तो डायनामिक रेंज मेरे को आते ही चेक करना था, क्योंकि आपको पता है भाई आईफोन के जो कैमराज हैं मतलब फोटोज अच्छी आती हैं नो डाउट, स्पेशली भाई वीडियो बहुत अच्छी होती है। मैं यूज करता हूँ वीडियो के लिए, मैं वैसे एक एंड्रॉइड यूजर हूँ, फोटो के लिए नहीं करता मैं, जब से S twenty three ultra use किया था। लेकिन याद होगा ना आईफोन फोर्टीन प्रो में डायनेमिक रेंज इतना अच्छा नहीं आता था, तो वो मैं चेक करना चाहता था। यस, यहाँ पे इंप्रूवमेंट हुआ है, क्योंकि हिट और मिस वाली बात है। ऐसा नहीं कि आईफोन फोर्टीन सीरीज में हमेशा डायनेमिक रेंज गड़बड़ हो जाएगा, कई सारी फोटो में उसमें भी बढ़िया बैलेंस करता था, कहीं कहीं गड़बड़ होता था। जैसे इस सिचुएशन में देखो फिफ्टीन प्रो ने बेटर डायनेमिक रेंज दिया, इस वाली फोटो अल्ट्रा वाइड में भी फिफ्टीन प्रो ने बेटर डायनेमिक रेंज दिया। दूसरा चेंज दिखा मुझे, आपके मन में आएगा भाई वो ट्वेंटी फोर मेगापिक्सल पे फोटो क्लिक करता है, अगर हम ट्वेल्व पे सेट ना करें तो, तो क्या डिटेल में कुछ चेंजेस है। ये फोटो को जब मैं जूम करके देखता हूँ, पहली बात फिफ्टीन प्रो का मेगापिक्सल ज्यादा हो गया तो फोटो का साइज बड़ा हो चुका है, ज्यादा जूम कर सकते हो आप, तो हाँ वहां पे आप स्लाइटली बेटर डिटेल्स उम्मीद लगा सकते हो, जो टेक्सचर वगैरह है थोड़ा बेटर निकल के आते हैं। लेकिन वही ये डिफरेंस बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन डिफरेंस है। और पोर्ट्रेट मोड, आईफोन का पोर्ट्रेट मोड थोड़ा सॉफ्ट कर देता है ना कॉर्नर्स को, अभी भी कई जगह सॉफ्ट कर देता है, लेकिन भाई हेयर डिटेक्शन वो तो मतलब बहुत इंप्रूव हो गया। बट ये डिफरेंस बहुत बड़ा नहीं होता कि आप फोर्टीन प्रो से कैमरा के लिए अपग्रेड करें। ये एक्चुअली ना ट्वेल्व प्रो वगैरह यूजर्स के लिए ज़्यादा बड़ा डिफरेंस नोटिस कराएगा, लेकिन वही है, it depends कि भाई आपको नया लेना है, इन्वेस्ट करना है, वो आपके ऊपर है। तो मैंने फ़र्क बताया आपको। एक ये फीचर मुझे अच्छा लगा कि अभी फोटो क्लिक करते टाइम अलग से पोर्ट्रेट मोड में जाने की जरूरत नहीं, नॉर्मल फोटो क्लिक किया, उसके बाद यहाँ से पोर्ट्रेट का ऑप्शन आ जाता है और हम ब्लर की इंटेंसिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। इनफैक्ट अगर फोटो में कोई और भी है ना तो हम चाहे तो यहाँ फोकस कर सकते हैं, पीछे ब्लर हो जाएगा, यहाँ टैप करेंगे तो फ्रंट में ब्लर हो जाएगा। अभी ये फोकस है। उसके बाद काम आता है चार्जिंग टाइप सी, जो सब चाहते थे एप्पल देता नहीं था, तो इसका थोड़ा स्टेटस बता देता हूँ। अभी इसमें आप external S S D direct connect कर सकते हो, बाकी आप चाहे जैसे इस कीबोर्ड कनेक्ट कर दिया, उसके बाद आप किसी भी ब्रांड का मतलब टाइप सी केबल यूज कर सकते हो, ऐसा नहीं कि सिर्फ एप्पल वाला। तो आईफोन के बॉक्स में तो कोई चार्जर अलग से दिया नहीं, लेकिन हाँ मैंने एप्पल का चार्जर खरीदा हुआ है ट्वेंटी वोट वाला, तो उससे तो ये ट्वेंटी वोट का आउटपुट पूरा लेता है। जब मैंने मैकबुक का सिक्सटी वन वोट का चार्जर लगाया तो भी ये ट्वेंटी वोट के आसपास की स्पीड से ही चार्ज होता है। इनफैक्ट मैंने ये आईकू का वन ट्वेंटी वोट का चार्जर लगाया तो भी ये ट्वेंटी वोट से ही चार्ज हो रहा है। बाकी आप iPhone 15 सीरीज में पावर शेयर कर सकते हो, तो आईफोन टू आईफोन में तो ये सिस्टम है जिसमें कम चार्जिंग होगी वो चार्ज होने लग जाएगा। एंड्रॉइड के साथ क्या हाल है, मैंने आज ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा भी लगाया है, वन प्लस इलेवन भी लगाया है, नथिंग फोन टू लगाया है, तो ये सारे केस में एंड्रॉइड चार्ज होते हैं। लेकिन हाँ, इनके सेटिंग में जाके नोटिफिकेशन पैनल से आप चाहें तो आईफोन को चार्ज कर सकते हैं। इनफैक्ट ये मोटोरोला का बजट फोन जो है ना पंद्रह हजार रुपए के आसपास, ये आईफोन को चार्ज भी कर सकता है, उससे चार्जिंग ले भी सकता है। लेकिन वन प्लस इलेवन से आईफोन चार्ज नहीं हुआ, हमें ऑप्शन नहीं मिला। और Realme G T Neo two ये आईफोन को चार्ज कर देता है डायरेक्ट। रियलमी भी लाइक हम देते हैं, वन प्लस भी लाइक हम लेते हैं चार्जिंग, ओप्पो भी लाइक बनाते तो हमें <laughs> तो ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, मैं कितने फोन टेस्ट करता। बाकी हाँ, ये देख के थोड़ा अजीब लगा भाई, एप्पल चाहता तो ज़्यादा फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करवा सकता था, बट वो दिया नहीं, मे बी नेक्स्ट ईयर या जब भी हो। तो यही सारा कुछ था। उसके अलावा आप जानते ही हो डिस्प्ले साइज सेम है सिक्स पॉइंट वन इंच, जो कि काफी सुपर ब्राइट है, टू थाउजेंड निट्स के साथ आती है, ओएलईडी है, बढ़िया कलर्स आते हैं, और I P sixty eight मिलेगा, वायरलेस चार्जिंग मिलेगी, रिवर्स वायरलेस चार्जिंग पहले भी नहीं था, अभी भी नहीं है, वो सारा कुछ सेम रिपीट होगा। तो ये सारा कुछ था। अगर मैं अपने ओपिनियन की बात करूं सिंपल, मुझे क्या अच्छा लगा क्या नहीं, मुझे ये अच्छा लगा इस बार भाई वो जो हैंडी हो गया फोन। दूसरा मुझे टाइप सी अच्छा लगा, और तीसरा हर बार अप्लाई होता है थोड़ा थोड़ा कैमरा इंप्रूवमेंट, तो ये मुझे पॉजिटिव चेंजेस लगे। बाकी हाँ भाई पांच हजार प्राइस बढ़ा दिया गया और बेस वेरिएंट में अभी भी one twenty eight G B मिलता है सिर्फ, हालांकि ये to fifty six G B वाला है। बाकी हाँ एक चीज जो बुरा लगा वो इस फोन के साथ नहीं है, अभी भी iPhone fifteen सिक्सटी हर्ट्ज के साथ आता है। बाकी तो आपको पता ही क्या करना है, जिसको वैल्यू फॉर मनी आईफोन लेना होता है वो बी बी डी या ऑफर वगैरह में मैनेज करके थर्टीन फोर्टीन की तरफ जाएगा। और बात करें fifteen, fifteen pro max, S twenty three ultra, Galaxy fold, ये सब जो प्रीमियम फोन्स होते हैं अबव वन लाख, ये सब वो लोग लेते हैं जिनको भाई प्रीमियम पे करना है, उनको बस ये सोचना होता है हमें एंड्रॉइड चाहिए कि हमें आईओएस चाहिए। तो मेरे ये थॉट थे, आप अपने थॉट कमेंट में बताइए, एंड वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब करिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।